नमस्कार मेरे प्यारे किसान साथियों, स्वागत है आपका आपके ही अपने YouTube channel Sadabad kesari पर। मैं हूं सोनू चौधरी। किसान साथियों, आज की वीडियो आप लोगों के लिए बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण धमाकेदार रहने वाली है, क्योंकि इस वीडियो के माध्यम से आज हम आपको देश भर में आलू के चल रही स्थितियों परिस्थितियों के साथ आलू में दर्ज की जा रही पचास से सौ रुपये की तेज़ी के बारे में जानकारी देंगे। और इसके साथ ही आप लोगों को एक ऐसे महत्वपूर्ण बिंदु से भी रूबरू कराएंगे कि मंडियों से जो दाम वापस आ रहे हैं वो कोल्ड स्टोरेज पर क्यों नहीं मिल रहे हैं, क्यों कोल्ड स्टोरेज पर चोर बाजारी हो रही है और आखिर क्या कारण है कि व्यापारियों को, जो कि छोटे व्यापारी हैं, लोकल के मंडियों के व्यापारी हैं, उन्हें जो है लाखों रुपए का घाटा जो है इस आलू में उठाना पड़ रहा है, वो भी तेज़ी की साल में। तो ऐसे में यदि आप सभी लोगों ने इतना निवेदन और अनुरोध करने के बावजूद अपना चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट से सब्सक्राइब कर लीजिए, पास में ही बेल आइकन है, इसे ऑल पर हिट कर लीजिए। और किसान साथियों, जितना संभव हो सके व्हाट्सएप फेसबुक ग्रुपों में वीडियो का लिंक और वीडियो भी शेयर कीजिए। किसान साथियों, आज बात करेंगे हम जो है मंडियों में आज 50 से 100 रुपये की तेज़ी दर्ज की गई है। उसका सबसे बड़ा मेन फैक्टर है मौसमी गतिविधियों में परिवर्तन होने के चलते, क्योंकि कई राज्यों में जो है साउथ में, चाहे तमिलनाडु हो, कर्नाटका हो, आंध्र प्रदेश हो या आपका पूर्वोत्तर में पश्चिम बंगाल हो या उत्तर में उत्तराखंड, हिमाचल प्रदेश या हरियाणा स्टेट हो या पंजाब हो, यहाँ पर जो है झमाझम बारिश जो है देखने को मिली है। झमाझम बारिश होने से एकाएक जो गर्मी प्रचंड पड़ रही थी उस पर जो है अंकुश लग गया। तो ऐसे में आलू की खपत भी इस मौसम के दरमियान बढ़ी, क्योंकि सभी लोग चाहते हैं कि मौसम जब ठंडा हो तो चाय के साथ गर्मा गर्म पकौड़े या जो आलू से बनी हुई स्नैक्स वगैरह होती हैं या आलू के जो भी जितना भी इंटरेस्ट बनता है वो उसका स्वाद लेना सभी चाहते हैं। तो ऐसे में इस समय पर आलू के रेटों में भी एकाएक जो है तेज़ी बनेगी। साथ ही जब वहाँ पर बरसात हुई तो जो है आवागमन प्रभावित हुआ, जिसकी वजह से आलू में अच्छी खासी तेज़ी देखी गई। तो अब आने वाले दिनों में जिस तरीके से अभी शुरुआत बारिश की हुई है, अगर ये दिन प्रतिदिन अगर ऐसे ही बढ़ती रही तो निश्चित तौर पर आज तो पचास या सौ रुपये की तेज़ी है, लेकिन वो दिन दूर नहीं है जब जो है मंडियों से आपके कोल्ड स्टोरेज के भाव जो हैं कदम ताल करने लग जाएंगे। और इस समय पर उत्तर प्रदेश में, क्योंकि कभी भी अप्रैल या मई के मई महीने में इतनी रिकॉर्ड निकासी नहीं हुई कि जो इस समय पर हो रही है। गुजरात में एक करोड़ पैकेट निकल गया आलू का, और पंजाब में पचास हज़ार के करीब जो है जो कि हमें जानकारी प्राप्त हुई है, इतना पैकेट जो है रिलीज़ किया जा चुका है। बंगाल की बात करें तो बंगाल में दागी आलू सर्वाधिक है और जो बढ़िया क्वालिटी के आलू है वो सिर्फ पचपन, पचास, पचास, पचपन परसेंट है। तो ऐसे में जो दागी आलू है वो क्वालिटी को ख़राब कर रहा है और ऐसे में ज़्यादा से ज़्यादा निकासी बंगाल में भी देखने को मिल रही है। इस समय पर बंगाल में भी आलू के रेट भी काफ़ी अच्छे चल रहे हैं। अब किसान साथियों, बंगाल के बारे में कहा जाता है कि बंगाल में तो जादू प्रसिद्ध है, लेकिन बंगाल का हाल किसी से छुपा हुआ नहीं है। बंगाल में आलू जो है काफ़ी ख़राब हो रहा है, उसकी गुणवत्ता ख़राब हो रही है, लेकिन उसके बावजूद आलू का रेट जो है बारह सौ रुपये प्रति पैकेट का आंकड़ा जो है पार कर गया। ये एक बहुत बड़ी खुशी खुशी की बात है कि आज शुक्रवार का दिन है और जो है आज लगभग दस मई की तारीख हो गई 2024 है और ऐसे में जब आज बंगाल में तेज़ी देखी गई है तो निश्चित तौर पर आने वाले दिनों में उत्तर प्रदेश, गुजरात और जो है पंजाब में जो है इसकी जो कि शुभ गुबार जो है देखने को मिलेगी। उत्तर प्रदेश के बारे में बात करें तो उत्तर प्रदेश में अभी जो स्थितियाँ चल रही हैं वो किसानों के काफ़ी उलट चल रही हैं। उसका सबसे बड़ा कारण है कि लोकल व्यापारियों द्वारा हो रहे लाखों के घाटे को, क्योंकि इस समय पर लोकल व्यापारी जो है साउथ लोडरों की होड़ कर रहे हैं, क्योंकि साउथ लोडर हो तो वो जो है उनका आलू चाहे बिक्री पे जाए या ऑर्डर पे जाए वो उसके अच्छे दाम बना लेते हैं, क्योंकि उनका जो है परमानेंट आलू जाता रहता है। लेकिन लोकल के व्यापारी साउथ लोडरों की होड़ करने के चक्कर में अपनी सारी जमा पूंजी जो है इस समय पर गंवा रहे हैं, क्योंकि जो छोटे व्यापारी या लोकल के व्यापारी होते हैं उन्हें चाहिए कि वो जो है अपने आलू को अपने लोकल की मंडियों में ही बिक्री करें, जिससे किसान का ही फ़ायदा हो और आप उनका खुद का नुकसान ना हो। लेकिन किसी की होड़ करने से सिवाय नुकसान के कुछ नहीं मिलता है। यदि हम देख रहे हैं कि इस समय पर कुछ व्यापारी अपने आप को तीस मार का समझते हुए जो कि साउथ लोडर हैं उनसे भी 21 दरों पर आलू खरीद ले जाते हैं और फिर उसके बाद में एक एक गाड़ी जो है उनका जो है बोरिया बिस्तर बांध देती है, फिर वो जो घर पे बैठ जाते हैं। इसका एक स्पष्ट रूप से आपने उदाहरण हाथरस ज़िले में देखा होगा, जहाँ पर एक व्यापारी द्वारा अपने जो विभिन्न कोल्ड स्टोरों पे जो कर्जा हो गया था, क्योंकि कोल्ड मालिक तो कभी एक रुपया छोड़ेंगे नहीं, तो ऐसे में उसने जो है अपने साथी लूट की घटना दिखा दी, फर्जी लूट की घटना। पुलिस को महज आठ घंटे का समय लगा, व्यापारी को उठा के जो है जेल भेज दिया, क्योंकि झूठ की फर्जी फर्जी सूचना दे रहा था। ऐसे क्यों, इनका कारण क्या है? उसकी भी मजबूरी रही थी, क्योंकि उसने जो है साउथ लोडरों की होड़ कर ली थी। अब जब साउथ लोडरों की होड़ करोगे, साउथ लोडर तो परमानेंट आलू भेज रहे हैं, तो ऑर्डर पे भी जा रहा है, बिक्री पे भी जा रहा है, क्योंकि उनका तो फरवरी तक चलता रहता है। अब जो लोकल के व्यापारी हैं, छोटे व्यापारी हैं, इनका तो कभी यदा कदा चला गया तो ऐसे में तो नुकसान तो होगा ही होगा, और वो भी बिक्री पे भेज रहे हैं तो और बड़ा नुकसान होगा। तो ऐसे ही कुछ लोग जो हैं इस तरीके की घटनाओं को जो है अंजाम दे देते हैं। अब किसान साथियों, पचास से सौ रुपये की तेज़ी अगर मंडी में आई है तो वो जो है साउथ की मंडियों में आई है। साउथ की मंडियों में इस समय पर आलू की अच्छी खासी जो है डिमांड देखी जा रही है, और डिमांड है तो आलू के दामों में भी तेज़ी देखी जा रही है। अब तेज़ी किस तरीके से है वो भी आप जो है आप देख लीजिए। विजयवाड़ा की मंडी हो या गुंटूर या सीलम या मदुरई, आज यहाँ पर जो है आलू अट्ठाईस रुपये किलो से लेकर तीस रुपये किलो की दर पर जो है बिके हैं। बात करें नज़दीकी मंडी रामेश्वरम की या बात करें तिरुपति की, तो यहाँ पर वीवीआईपी आलू उनतीस रुपये किलो से लेकर तीस रुपये किलो की दर पर बिके हैं। अगर हम यहाँ का ट्रांसपोर्ट देखें तो ट्रांसपोर्ट यहाँ पर छः रुपये किलो का लगता है। अगर आप तीस रुपये किलो में से छः रुपये का भाड़ा कम कर दें, वैसे तो यहाँ पर जो है कोई कमीशन या कोई पल्लेदारी नहीं लगती है, और अगर तीस में से अगर छः रुपये कम कर दें, छः रुपये किलो का भाड़ा, तो चौबीस रुपये किलो के रेट जो हैं आपको मिल रहे हैं। लेकिन मिल रहे हैं तो उसे जो है व्यापारी जो साउथ लोडर हैं वो जो है नहीं दे रहे हैं, क्योंकि सारे साठ कोस के चोर जो हैं इकट्ठे हो जाते हैं। कल इसने इस बहरूपिया ने, जो कि खुद को व्यापारी बोलता है, हाँ होगा व्यापारी, हम मना नहीं कर रहे हैं, इसको इसने फर्जी रिपोर्ट, फर्जी घटना फैला दी, फर्जी मनगढ़ंत तरीके से, सभी साठ कोस के चोर इकट्ठे हो गए, इसके प्रति सहानुभूति दिखाने लग गए। अब लेकिन हुआ क्या, पुलिस ने चार घंटे में केस खोल दिया। अब ये लोग जो हैं कोल्ड मालिकों के साथ मिली भगत करके आपको वो रेट नहीं दे रहे हैं। अब चौबीस रुपये किलो से आप लगा लीजिए, क्योंकि सारे सभी मंडियों में आलू जो है वहाँ पर चालीस से पैंतालीस किलो की तौल पर बिकता है। और हालत क्या है कि जो आप लोगों को रेट मिलना चाहिए वो लोग ये रेट देते नहीं हैं। अगर हम बात करें कि मंडियों से आलू जो है कब से कदम ताल करने लग जाएगा, तो निश्चित तौर पर हम ये दावे के साथ कह सकते हैं कि पंद्रह से बीस दिन बाद जो है आलू में दो सौ रुपये प्रति पैकेट की तेज़ी की पूरी उम्मीद हमको यहाँ पर नज़र आ रही है। तो ऐसे में आप सभी लोग बगैर टेंशन किए हुए अपने आलू को स्टॉप करें। अभी निकासी का बिक्री ज़्यादा जल्दी करोगे तो ये लोग जो हैं आप लोगों का आलू जो है सस्ती दरों पर खरीद रहे हैं, क्योंकि ये आलू कभी खरीद नहीं पाए थे। तो ऐसे में ये इस तरीके का माहौल बना रहे हैं जिससे आपका आलू जो है सस्ती दरों पर खरीदा जा सके। किसान साथी, बात करेंगे आप, आप लोगों के लिए आज के पूना मंडी से। तो पूना मंडी में आज जो है आगरा के 25 गाड़ियों की अराइवल हुई है। बढ़िया आलू जो है बाईस रुपये किलो से लेकर चौबीस रुपये किलो की दर पर यहाँ पर बिके हैं। इंदौर के आलू की यहाँ पर बारह गाड़ियों की आवक है। ज्योति जो है बढ़िया क्वालिटी चौबीस रुपये किलो से लेकर पच्चीस रुपये किलो, गुल्ला ज्योति का सत्रह रुपये किलो से लेकर उन्नीस रुपये किलो, और जो है एल आर जो कि वेफर पास है वो जो है पच्चीस रुपये किलो से लेकर किसान साथी छब्बीस रुपये किलो की दर पर बिके हैं। बात करेंगे किसान साथियों तिरछी की मंडी की, तो तिरछी की मंडी में आगरा के आलू सत्ताईस रुपये किलो से लेकर उनतीस रुपये किलो की दर पर बिके हैं। चेन्नई की मंडी में आलू जो है अट्ठाईस रुपये किलो से लेकर तीस रुपये किलो की दर पर बिके हैं। किसान साथियों बेंगलोर की मंडी में भी आज जो है अच्छी खासी तेजी देखी गई है। एक से दो रुपये किलो की आज जो है मार्केट जो है टाइट हुई है। आगरा के आलू यहाँ छब्बीस रुपये किलो से लेकर सत्ताईस रुपये किलो की दर पर बिके हैं। हैदराबाद की मंडी में आज जो है के मोहन बाईस रुपये किलो से लेकर चौबीस रुपये किलो और तीन सौ दो आलू जो है चौबीस रुपये किलो से लेकर पच्चीस रुपये किलो की दर पर जो है बिके हैं। समस्तीपुर की बात करेंगे जो कि बिहार है, यहाँ पर गुल्ला आलू पूरे बिहार की बात कर लेते हैं तो लाल का गुल्ला जो है तेईस रुपये किलो से लेकर चौबीस रुपये किलो, सफ़ेद का गुल्ला बीस रुपये किलो से लेकर बाईस रुपये किलो की दर पर बिके हैं।
किसान साथी बात करेंगे जयपुर मंडी की, तो जयपुर मंडी में आज जो है आलू बीस रुपये किलो से लेकर इक्कीस रुपये किलो की दर पर बिके हैं। मुंबई मंडी में आज आलू बीस रुपये किलो से लेकर साढ़े बाईस रुपये किलो की दर पर बिके हैं। हरियाणा की फरीदाबाद मंडी में आज जो है बाईस रुपये किलो से लेकर तेईस रुपये किलो की दर पर आलू बिके हैं। गोरखपुर मंडी की बात करेंगे तो बीस रुपये किलो से लेकर बाईस रुपये किलो सिंदूरी आलू, कल के मुकाबले दो रुपये किलो की यहाँ तेज़ी देखी गई है। बात करेंगे सफ़ेद आलू की तो उन्नीस रुपये किलो से लेकर बीस रुपये किलो, एक रुपये किलो की तेज़ी देखी गई है। अगर हम बात करें आप लोगों के लिए इन लो, लोकल से लेकर साउथ की मंडियों की, तो यहाँ पर जो है साफ साफ स्पष्ट तौर पर है कि जो एक दिन पहले मंडियाँ थीं बुधवार और बृहस्पतिवार को, उसके मुकाबले एक से दो रुपये किलो की तेज़ी जो है आज दर्ज की गई है। लेकिन जो लोकल व्यापारी हैं उनको हो रहे घाटे की वजह से, क्योंकि कोल्डों पर ज़्यादातर जो है लोकल व्यापारी होते हैं लोकल मंडियों के, तो ऐसे में वो जो है यदा कदा विपिन चौधरी हों या रामवीर रामवीर सिंह हों या जो है राकेश चौधरी हों या आपके विकास जुरेल हों, इनकी होड़ करने लग जाते हैं। अब इनकी होड़ करोगे तो ये तो हाथी हैं, अब ये इनका ये तो अगर इन्हें थोड़ा सा भी अगर कहीं पे हो जाए तो ये झेल लेंगे, लेकिन तुम कहाँ से झेल पाओगे? क्यों साउथ की लोडिंग के लिए दम भरते हो? जब दिख रहा है कि आपका लोकल का मंडी है तो लोकल की मंडी में अपने आलू भेजो जिससे किसान का भला हो। अब वहाँ पे लाखों रुपए के मारे जा रहे हैं, अब तुमको गाड़ी टूट के आ रही है। तो सबका अपना अपना फंडा होता है, ऐसी होड़ मत किया कीजिए, किसी की होड़ से आप सक्सेस नहीं हो पाओगे। बात करेंगे किसान साथियों अहमदाबाद मंडी की, तो अहमदाबाद मंडी में जो कि दीसा का पुखराज है वो तीन सौ रुपये से लेकर पाँच सौ रुपये प्रति बीस के जी में बिक रहे हैं। बादशाह आलू जो है टॉप क्वालिटी के पाँच सौ रुपये से लेकर पाँच सौ इक्यावन रुपये तक। ख्याति आलू जो है चार सौ रुपये से लेकर साढ़े चार सौ रुपये प्रति पैकेट और सुपर क्वालिटी का चार सौ सत्तर रुपये तक। आगरा के आलू जो है यहाँ पर चार सौ रुपये से लेकर पाँच सौ रुपये प्रति बीस के जी की दर पर बिक रहे हैं। तो कुल मिला के अगर हम इस इन सभी मंडियों का निचोड़ निकालें तो किसी भी मंडी में कोई गिरावट नहीं है, ऊपर से इन मंडियों में सभी में तेज़ी है। किसी भी मंडी में इतनी गर्मी होने के बावजूद बैलेंस नहीं रुका है। हल्के आलू हल्के भावों पर निकले और अच्छे आलू जो हैं अच्छे भावों पर निकले हैं। आड़तियों के मुताबिक आने वाले दिनों में जैसे ही मौसम करवट लेगा तो आलू में अच्छी खासी डिमांड देखी जाएगी और जो है आलू जो है अच्छी रेटों पर बिकेगा। किसानों को यहाँ पर बिल्कुल भी घबराहट नहीं करनी है, क्योंकि घबराहट में आकर अक्सर नुकसान ही होता है और कोई फ़ायदा नहीं होता है। तो ऐसे में आप सभी लोग इस बातों से अब जो है चिंता ना कीजिए, क्योंकि आलू आपका आने वाले दिनों में, क्योंकि एक तो जो निकासी है वो इतनी हो चुकी है कि जो अभी तक दस सालों में कभी नहीं हुई, अप्रैल के या मई दस मई तक, और इसके बाद अब स्थितियाँ जो बनेंगी वो आप लोगों के लिए अनुकूल रहने वाली हैं। तो ऐसे में यदि आप अपने आलू को बेच रहे हैं तो मैं तो आप लोगों को सजेशन नहीं करूँगा, रुक जाओ।
निकालना ही ज़रूरी है तो गुल्ला गुल्ली निकालो, इनका कोई भविष्य नहीं होता। लेकिन मोटा आलू है, अच्छी क्वालिटी का है और सभी है, क्योंकि मैं कभी आलू में हल्के या भारी या रंग वाले या इसका वो नहीं करता हूँ, क्योंकि साउथ में जो डिमांड है उसमें न कलर काम आ रहा, ना आपका ग्रेडिंग काम आ रही, ना उसमें जो है चमक काम आ रही, उसमें सिर्फ काम आ रहा है साउथ की मंडियों में कि हमें आलू चाहिए। अब जब साउथ लोडर आलू की लोडिंग कर रहे हैं तो उन्हें अच्छा खासा दाम मिल रहा है और अच्छा खासा दाम मिल रहा है तो वो जो है अच्छे खासे दाम भी लगा रहे हैं। आज भी सादाबाद खंदौली कोल्ड स्टोरेज में बारह सौ बीस रुपये प्रति कट्टे तक के सौदे हुए हैं, लेकिन वो जो सौदे हुए हैं वो जो है अन्य कोल्ड स्टोर पे नहीं हो रहे हैं, जिसकी वजह से किसानों के अंदर घबराहट और भय का माहौल है। कुछ लोग जो हैं चुनाव का बहाना बनाकर सस्ती दरों पर खरीद रहे हैं कि चुनाव के बहाने से किसान जो है घबराहट में आके आलू निकाल देंगे, पैसे नहीं निकाल देंगे। कुछ कोल्ड मालिकों का ये यही मानना होता है कि किसान जो है भय और घबराहट में आके आलू निकालते हैं, लेकिन हम इस बात को तवज्जो नहीं देते हैं, क्योंकि हम कहते हैं कि यदि आप चौदह सौ रुपये प्रति कट्टा आलू बिकवाएंगे तो किसान निश्चित तौर पर निकालेंगे। अब ऐसे में ये निर्णय आप सभी लोगों को करना है कि आखिर आप लोग जो हैं अभी आलू निकालेंगे या जो है हमारे कहे अनुसार निकालेंगे, क्योंकि हम कह रहे हैं आपका आलू सोलह सौ रुपये प्रति कट्टा पार बिकेगा और निश्चित तौर पर बिकेगा। इसे किसी का बाप नहीं रोक सकता और ना ही हमारी बात को कोई झुटला सकता है, क्योंकि हम जो कहेंगे उसे धरातल से उखाड़ कर लाएंगे और आपके सामने रखेंगे, क्योंकि हमारी रिपोर्ट आप लोगों को पत्थर की लकीर मिलेगी जब से हम कह रहे हैं। और आने वाले दिनों में भी आप देखिएगा, क्योंकि केवल उन लोगों को ही हमारी वीडियो और हमारी रिपोर्ट से झुंझलाहट और जो है खिसियानी बिल्ली की तरह खंबा नोचते हैं, उनको ही होती है जो आलू सस्ती दरों पर ख़रीदना चाहते हैं और जो चाहते हैं कि किसान जल्दी से जल्दी आलू बेचे और हम कोल्डों को खाली कर दें। ऐसे में यदि आप इन लोगों की बातों में आकर आपका आलू चाहे कहीं भी रखा हो उत्तर प्रदेश के किसी भी कोल्ड स्टोरेज में, ऑल इंडिया के, निश्चित तौर पर आप लोगों को सोलह सौ रुपये प्रति कट्टा के दाम मिलने से कोई नहीं रोक सकता है। लेकिन उसके लिए आपको संयम बरतना होगा। ये हथेली पर सरसों जमाने वाली बातें मत कीजिए, क्योंकि अब आप जब देखेंगे दस पंद्रह दिन बाद तो जो वैश्विक निर्यात हो रहा है उसका भी असर देखेंगे, साउथ में जो डिमांड निकल कर रही है उसका भी असर देखेंगे, और पंद्रह दिन बाद जो मौसमी गतिविधियां बदलेंगी और मौसम जो है एकदम आंधी तूफान और बारिश बाढ़ जैसे हालात आपको देश भर में नजर आएंगे, तब आपकी आंखें भट्टा सी खुल जाएंगी कि हम जो है सस्ती दरों पर क्यों आलू बेच गए। आज आलू की स्थितियां ये हैं, क्योंकि आप सभी जानते हो इतनी गर्मी पड़ रही है, जितना भी दलहन और तिलहन की फसलें हैं सभी जो हैं प्रभावित हो रही हैं। तमाम आप स्प्रे दवाइयाँ लगा रहे हो, कोई काम नहीं आ रही है। हरी सब्जियों की स्थितियाँ भी यही दुर्गति हो रही है। हरी सब्जियां जो मई के दरमियान जो है दस और पंद्रह रुपये किलो मिलती थी, आज जो है बीस रुपये किलो से लेकर पचास रुपये किलो की दर पर मिल रही हैं। कारण क्या है? कारण यही है, गर्मी ज़्यादा पड़ रही है, पेड़ पौधे जो हैं वहीं से वहीं ख़त्म हो रहे हैं।
दवाई भी काम नहीं कर रही है। तो ऐसे में आप सभी समझिए कि आने वाले दिनों में आलू में तेज़ी है, बस संयम और धैर्य रखना है, क्योंकि जब तक आप इस तेज़ी को नहीं करोगे तब तक जो है आप नहीं ले पाओगे, क्योंकि ये तेज़ी की साल है और तेज़ी की साल में हर कोई मुनाफा कमाना चाहता है। तो आप क्यों पीछे रहें? आप भी बस प्रण कर लीजिए कि हमें जो है सोलह सौ रुपये प्रति कट्टा से नीचे आलू नहीं बेचना है, चाहे आपको इंतजार एक महीने का करना पड़ जाए, लेकिन आलू तो सोलह सौ रुपये प्रति कट्टा ही बिकेगा। ये आप लोगों का हमारी प्रति की तरफ से आश्वासन और दावा है और निश्चित तौर पर देखिएगा जब बिकेगा तब हम आप लोगों को बताएंगे कि देखिए बिक रहा है कि नहीं बिक रहा। अब कहीं हो तो नहीं, लेकिन इंतज़ार कीजिए हमारे एक शब्द का, जब हम आप लोगों को बोलें कि निकालिए, क्योंकि हम उन लोगों में से नहीं हैं जो कोल्ड मालिकों और व्यापारियों के दल्ले हों और उनके लिए काम करते हों। हमारा सिर्फ एक ही ध्येय होता है कि किसान का किस तरीके से फ़ायदा हो और उस फ़ायदे के लिए हमें अगर कुछ भी करना पड़े हम उसको भी करेंगे, लेकिन किसान साथियों आपका सहयोग हमारे लिए बहुत ज़्यादा अपेक्षित है। तो ऐसे में आप सभी जो है अपने बुद्धि विवेक से काम लीजिए। ये टपोरी टाइप के यूट्यूबरों की बातों में आके अपने आलू से हाथ मत धोइए, क्योंकि आलू की कमी है देश भर में और आलू जो है आपका अच्छी दरों पर बिकेगा, नहीं कोई हसन लगने वाली, नहीं कोई जो है चुनाव का इस पर इफेक्ट कर पड़ने वाला। आने वाले दिनों में जो कह रहे हैं कि ये होगा चार तारीख के बाद मुझसे आगे बातें कर लें, क्योंकि चार तारीख के बाद आलू पहुंचेगा चौदह सौ रुपये प्रति कट्टा पार। और लिख लो, नोट कर लो। और जो भी इस चीज़ को किसानों के अंदर घबराहट पैदा करके उनका आलू निकालने की सोच रहा है, वो बहुत ही ज़्यादा निंदनीय और कुकृत्य काम कर रहा है, जिसे कोई भी बर्दाश्त नहीं कर सकता, क्योंकि चोरी का माल हमेशा मोरी में ही जाता है, ये सभी आप लोग जानते हैं। तो ऐसे में आप सभी लोग बस इंतज़ार कीजिए और इंतज़ार का फल हमेशा मीठा होता है। आप लोगों को आलू के अच्छे दाम मिलेंगे, मिलेंगे, किसी का बाप नहीं रोक सकता है। और दावा है मेरा ये आप लोगों के लिए। और देख लेना, पत्थर की लकीर मिलेगी मेरी ये रिपोर्ट और मेरी ये वीडियो सेव भी आप लोग कर लीजिएगा।